Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं जो रिवाइज्ड फीस स्ट्रक्चर है jkbose ने अपडेट किया हुआ है फॉर class 10th, 11th, 12th के लिए, तीनों क्लासेस के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो जो भी पूरा डिटेल में बताने वाला हूं जो इंपॉर्टेंट अपडेट और भी जो इंपॉर्टेंट अपडेट jkbose ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट किए हुए है, तो सबको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो का अंतिम तक जरूर देखिए, तभी आपको इसका जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो मिल पाएगा। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले जॉब्स अपडेट, एजुकेशनल अपडेट सारे टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो आज का इंपॉर्टेंट अपडेट है, आज का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो jkbose ने अपनी वेबसाइट पे सबके लिए इंपॉर्टेंट जो अपडेट है उसे पब्लिश किया हुआ है। तो चेक करते हैं क्या अपडेट है, पूरा डिटेल में समझते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जे रहा फ्रेंड्स आपका जो रिवाइज्ड फीस स्ट्रक्चर है जो बोर्ड ने ऑफर्ड किया हुआ है, जो आपका इस ईयर से इफेक्ट हो गया है, ठीक है, इफेक्टिव में आ गया। सबसे पहले बात करूं एग्जामिनेशन फीस किसके लिए, class 10th SSC के लिए। जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उनकी फ़ीस रहेगी 880, जो रिपेयर हैं, प्राइवेट है या कोई भी ऐसा केस है उनकी रहेगी 880। उसके बाद रेगुलर प्राइवेट जिनके एडिशनल सब्जेक्ट है, यानी कि 5 से ज़्यादा सब्जेक्ट हैं, उनकी होगी 1060। उसके बाद class 11th की बात करूं, रेगुलर कैंडिडेट की 5 सब्जेक्ट 1040, रेगुलर कैंडिडेट एडिशनल सब्जेक्ट अगर उनके 5 प्लस सब्जेक्ट है 1240 50, अगर कोई प्राइवेट है, रिपेयर है, उसका होगा 1040, ठीक है। उसके बाद class 12th की रेगुलर की 1040, रेगुलर की एडिशनल सब्जेक्ट के साथ 1250, रेगुलर की इंग्लिश और जो भी प्राइवेट रहेगा 1040। उसके बाद डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए रेगुलर कैंडिडेट्स के लिए 1225, प्राइवेट के लिए भी 1225। उसके बाद सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स के लिए प्राइवेट के लिए 1040 और प्राइवेट रिपेयर के लिए 1040। उसके बाद बात करें नेशनल एनटीएससी के लिए पर कैंडिडेट 210 जो आपका फीस होगा, ठीक है। उसके बाद बात करें schedule for the last receipt of the application form for the class of 10th, 11th and 12th, यानी कि लेट फीस के साथ आपकी फर्स्ट काउंट होगा टेन रुपीज़, टेन रुपीज़ जो 10 डे के लिए। उसके बाद सेकंड काउंट होगा 10 डे के बाद 670 और 1710 आपकी जो लेट फीस हो जाएगी। फिर उसके बाद डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए 2885 लेट फीस के साथ 2 ईयर कोर्स के लिए, रिपेयर फेलियर का भी 2885, लेट फीस 990 फर्स्ट 10 डे काउंट के साथ, सेकंड 10 डे काउंट 1855, थर्ड 10 डे काउंट 2775। उसके बाद अदर टाइप ऑफ जो फीस होती है, रजिस्ट्रेशन फीस 550 नाइन्थ क्लास के पर कैंडिडेट के साथ, अगर उसे लेट करते हो थर्ड काउंट तक तो पचासी रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे। Reevaluation class 10th, 11th, 12th का पर स्क्रिप्ट का 450, रीवैल्यूएशन डिप्लोमा 550। उसके बाद फोटो स्टेट आंसर स्क्रिप्ट पर स्क्रिप्ट का 230। उसके बाद result in advance under rules 800, amendment in the result 450, verification of the result particular for admission 200। इस तरह जो आपकी जो फीस है वो रहने वाली है। उसके बाद स्पेशल एग्जामिनेशन के लिए आपका 890 रुपया फीस होगा, ठीक है। तो अब चलिए सेकंड जो और भी बहुत सारी जहाँ पे प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए 975, उसके बाद जो आपका fees for the change of dates जो पर प्रैक्टिकल का होगा 200, उसके बाद प्राइवेट कैंडिडेट को जब प्रैक्टिकल के लिए अपेयर होना है 350, उसके बाद fees for marking of line 190, fees for the review of U M F M case 190, उसके बाद दोबारा अगर आपको वेरियस सर्टिफिकेट अगर इशू करने हैं 1225 आपकी जो फीस रहेगी, ठीक है। तो जहाँ पे आपकी जो सारी फीस हैं वो अपडेट की हुई हैं। तो अब चलिए नेक्स्ट बात करें जो नेक्स्ट अपडेट किए हुए jkbose ने। तो जरा फ्रेंड्स आपका जो class 10th की मैं फॉर्म की बात करूँ, जो रेगुलर प्राइवेट का आपका जो फॉर्म होता है Jammu and Kashmir board of school education ने जो अपडेट किया हुआ है, तो जहाँ पे आपने अपना कंप्लीट जो फॉर्म फिल करना है, आपको अगर नहीं मिलेगा तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा। बाकी सारे स्कूल्स में जो, जो फॉर्म होते हैं वो होते हैं, ठीक है। उधर क्या आपका जो सब्जेक्ट कोड होगा फॉर सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन के लिए ये कंपलसरी रहेगा। अगर आपका इंग्लिश है ई एन, मैथमेटिक्स के लिए एम ए, हिंदी के लिए H I, you are, Urdu के लिए S C science, S S T social science, A D के लिए additional and drawing, M you music, H S home science. उसके बाद additional Hindi, you are, Kashmiri, Dogri, Bodhi, computer science, Arabic, Sanskrit, Persian, Punjabi. तो ये थे आपके जो सब्जेक्ट कोड थे और class 12th का भी सेम टू सेम था। इस वीडियो में बस इतना ही। कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो में बस इतना ही।